चलिए सवाल जवाब के सिलसिले की शुरुआत कर रहा हूं। आज है आज मुंबई मुंबई और मुंबई मुंबई स्पेशल है क्या, पता नहीं किस रीजन से, लेकिन सब मुंबई की क्वेरीज हैं जो आपको आपकी स्क्रीन पे नजर आएंगी। अच्छा, दो लोग जुड़ चुके हैं, जो नहीं जुड़ पा रहे हैं उनको पैच करने की कोशिश चल रही है। पहले मुंबई से अंजलि कुलकर्णी मैम स्क्रीन पे। Anjali ma'am, hi, good afternoon.
Good afternoon sir.
कहाँ रहते हो मुंबई में अंजलि मैम, और कब से stock market?
मैं Vile Parle Vile Parle east Vile Parle east में रहती हूँ।
अरे वाह, और कितने टाइम हो गया स्टॉक मार्केट में अंजलि मैम?
हाँ। नहीं, मैं स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट नहीं करती हूँ क्योंकि मुझे डर लगता है।
हाँ
एक दफ़े मैंने इन्वेस्ट किया था, वो सब आधा हो गया मेरा प्राइस, जो भाव में लिया था उसका आधा हो गया, तो तभी से मैंने छोड़ दिया डर के मारे। अभी ये जो है वो मैंने ऐसे लेके रखा था, इसके लिए रखा है।
हाँ, तो ये वही वाला माल है जो फंस गया मामला है।
हाँ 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 हाँ।
आ, तो जब पहली बार शुरू कर रहा था तो अपने मन से कुछ भी ले लिया था या किसी ने बताया था?
नहीं नहीं, किसी ने बताया था। Actually it is ancestral property.
Okay,
मेरे परदादा ने कुछ लेके रखा था और पड़ा हुआ है। और
तो वो अब वो भी नहीं बढ़ा अब तक?
नहीं।
अच्छा,
नहीं, हम ऐसा इंटरेस्ट नहीं, शेयर्स में इंटरेस्ट नहीं लेते। अभी मेरा टीवी पे फोटो नहीं आएगा ना?
अरे टीवी पे फोटो नहीं है डायरेक्टर साहब?
नहीं आ रहा है
अरे यार अंजलि, आप दिख आप दिख आप हो क्यों नहीं हमारे साथ?
अभी।
लो फोटो भी आ गई अंजलि मैम, आई आई अभी आप अभी अभी दिखेगी आपको, देखिए आपकी फोटो आ गई।
मैं मैं, मैं फोन पे बोल रही हूँ, लेकिन लेकिन मैं कट करेगी, जूम में जाएगी तो कट होता है।
आ, वो दिक्कत आ रही हुई कुछ तकनीकी, लो आपकी फोटो आ गई।
इधर आ गए लेकिन मुझे दिखता नहीं ना।
थोड़ा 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 टाइम लगेगा। अब वो क्या है, अपन जो एकदम साक्षात अभी बात कर रहे हैं और आपको दिखने में टीवी में थोड़ा सा लैग आता है, थोड़ी देर में आप चमचमाते हुए स्क्रीन पे नजर आओगे।
हाँ, अच्छा अच्छा। तो चमचमाते फिर मैं आएगी, लेकिन मुझे जूम पे जाना पड़ेगा ना।
अच्छा अच्छा, एक काम करते हैं, एक सवाल अभी ले लेते हैं, फिर कोशिश करते हैं जूम को पैच करने की। अगला सवाल ऐसा, आपकी फोटो भी आई है, लो जो प्रॉमिस किया वो डिलीवर करते हैं अपन।
हाँ, आ गया आ गया, मेरा नाम आया, मेरा नाम आ गया, मेरा फोटो आ गया। हाँ।
अंजलि मैम, पहला सवाल कौन सा?
अच्छा अच्छा, thank you sir. हाँ बोल। ओके, पहला सवाल।
अच्छे लग रहे हो फोटो में आप।
हाँ, पहला सवाल मेरा ऐसा है कि मैंने जो मेरे पास पहले से था शेयर्स वो रख दिया है, अभी तक निकाला नहीं है, क्योंकि हम वो रिलायंस रिलायंस इंडस्ट्री का, और उसके ऊपर जियो दो सौ दो सौ है, और उसके ऊपर जियो का मिला।
हाँ हाँ, कौन सा? ओके, कितने स्टॉक हैं? हाँ मिला, हाँ।
हाँ, जियो का मिला टू हंड्रेड।
तो फिर स्टॉक मार्केट में नुकसान कैसे हो रहा है? ये दोनों तो जब मिलेंगे उसके बाद से और चढ़ गए हैं।
हाँ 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 हाँ, लेकिन हमको क्या है मालूम, वो निकालने का है, वो उसका टारगेट क्या है?
हाँ, अच्छा, आ, निकालना क्यों है? मतलब पैसे की रिक्वायरमेंट है या ऐसे ही मुनाफा बांधने का अपने को शेयर बाजार ज्यादा पसंद नहीं आता?
निकालना मीन्स ऐसा no, not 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 requirement, it is from ancestral property and I am not investing in share because of the fear.
अच्छा, ले ले, नया पैसा नहीं डालते आप, ये पुराना मिला हुआ पैसा मैं समझ गया। अब अपने को इंटरेस्ट नहीं ज्यादा शेयर बाजार में, मजा नहीं आता, अपन निकालेंगे अपना मुनाफा बांध लेंगे, है ना? कब निकालना ये पूछ लेते हैं।
अच्छा अच्छा अच्छा, हाँ।
भाई अविनाश जी, ये रिलायंस इंडस्ट्रीज, ये जियो फाइनेंशियल अपने को मिला हुआ है, अपने को मुनाफा बांधने का है कभी ना कभी। अब अभी आने वाले दिनों में तेजी आ रही है तो नहीं निकालूं, थोड़े दिन रुक जाऊं, या कहो तो निकाल दूं। आप बताओ कब मुनाफा बांधना है, क्या टारगेट लेके चल रहे हो आप रिलायंस का और जियो फाइनेंशियल का?
I think uh, पहली बात तो मैं इनको बता दूं कि रिलायंस जियो का, जियो फाइनेंशियल का जो शेयर मिला है वो मुफ्त में मिला है, तो इनका कॉस्ट तो जीरो है। और uh, मेरे ख्याल से ये तो आपको मिनिमम एक साल भर का नजरिया लेके पकड़ना है। जियो अभी मत बेचिए, बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, अगले साल डेढ़ साल में बहुत अच्छा पैसा बन सकता है। रही बात रिलायंस को लेके, तो देखिए रिलायंस की जो बिजनेस स्ट्रेटेजी है वो basically oil and gas, retail, उसके बाद टेलीकॉम में प्रेजेंट है। तो यहाँ पे भी वैल्यू अनलॉकिंग के लिए बहुत जगह है, लेकिन फिर भी अगर आपकी पैसों की जरूरत है तो मैं समझता हूँ कि साढ़े तीन हजार, three thousand four hundred, three thousand five hundred अगले साल सवा साल में पॉसिबल लग रहा है। तो you know ये रिस्क रिवॉर्ड रिलायंस में डेफिनेटली पॉसिबल है। uh, मेरे ख्याल से जल्दबाजी ना करें, जब आपको you know share ancestral property से मिले तो अच्छे भाव से आप अगर निकालोगे तो आपको ज्यादा फायदा होगा। तो मेरे ख्याल से इसकी फेयर वैल्यू हमारे हिसाब से करीबन thirty four thirty five hundred है, तो तब तक इंतजार करिए, आपको फिक्र करने की कोई जरूरत नहीं है। बहुत अच्छी कंपनी है, बहुत Reliance as well as Jio.
बढ़िया चीज मिली है, कोई जल्दी नहीं है। अभी तो ट्वेंटी नाइन हंड्रेड पे खड़ा हुआ है, अविनाश जी के टारगेट पैंतीस सौ के हैं। रुको थोड़ा सा मैम, आप बहुत बढ़िया मुनाफे के साथ निकलोगे आप। और जियो फाइनेंशियल को एक साल का टाइम दो, शायद बढ़िया यहां से भी कमा के देगा। अच्छा, इन दोनों स्टॉक्स की चर्चा हो गई अपफ्रंट। रिलायंस इंडस्ट्रीज तो पहले ध्यान रखिए, जो चैनल सी एन बी सी आवाज देख रहे हैं, इसका स्वामित्व और प्रबंधन दोनों रिलायंस के पास है। और दूसरी कंपनी जो जियो फाइनेंशियल की चर्चा हुई है, हमारे और उसके प्रमोटर्स सेम है, तो स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर है, डिस्क्लोजर है। आप सब लोग कोई भी व्यू बना रहे हो तो एक इंडिपेंडेंट फाइनेंशियल कंसल्टेंट से बातचीत कर लीजिएगा। अंजलि मैम आप भी। मुंबई से ही उर्मिला मैम स्क्रीन पे। Urmila ma'am hi, good afternoon. Urmila ma'am, अच्छा डॉक्टर साहब इस बीच अंजलि मैम को जरा जोड़िए तो दिख जाएंगी।
Very good afternoon
वो कह रही है बेचारी ट्राई कर रही है, आप कुछ गड़बड़ कर रहे हैं, बता नहीं रहे हो ढंग से उनको, आप ध्यान नहीं देते हो। उर्मिला मैम सॉरी, कितना टाइम हो गया आपका स्टॉक मार्केट में और कैसी जर्नी रही मैम?
सर, आपको पहले गुड आफ्टरनून और अविनाश सर आपको भी गुड आफ्टरनून और हैप्पी होली सर।
ओ, आप सबको बाय the way.
<laughs> हाँ सर। सर मुझे हो गया एक्चुअली टू इयर्स हो गया है और मैं प्रकाश गाबा सर की बहुत बड़ी फैन हूँ। उनका मैं हमेशा मतलब मॉर्निंग में देखती हूँ और आपकी एंकरिंग की भी बहुत बड़ी फैन हूँ सर मैं। आपकी जो हिंदी है मुझे बहुत
वो तो आप मेरे साथ बैठो इसीलिए, गाबा सर के फैन हो तो मैं समझ में आ गया। कोशिश करूंगा गाबा सर से बातचीत भी करा दूं, टाइम हुआ तो आपकी।
काश सर
अच्छा
कभी भी बुला सकते हैं मुझे सर।
अच्छा डन। उर्मिला मैम, पहला सवाल आज का अविनाश जी के लिए कौन सा?
सर मेरे तीन स्टॉक्स है। फर्स्ट स्टॉक मेरा है आईबी रियल एस्टेट। मेरे पास दो सौ शेयर्स है उसके एक सौ आठ पॉइंट नाइन ज़ीरो के रेट से मैंने लिया है।
और ये ट्रेडिंग वेडिंग के लिए लिया था या लॉन्ग टर्म के हिसाब से ही चुना था?
नहीं सर, लॉन्ग टाइम के लिए चलेगा, कोई वन ईयर का मैं होल्डिंग कर सकती हूँ।
भाई India Bulls real estate Avinash ji पसंद आता है क्या? रियल एस्टेट स्पेस में पसंदीदा बेट होगा क्या? एक रिटेल इन्वेस्टर को बारह महीने के टाइम होराइजन से स्टॉक में रहना चाहिए या नहीं रहना चाहिए? इनकी खरीद के आसपास ही है मान लीजिए।
तो मेरे ख्याल से देखिए, अगर नजरिया थोड़ा सा लंबा है, in fact India Bulls real estate की खासियत है कि बहुत अच्छे प्रॉपर्टी के पार्सल्स इनकी मुंबई में है और ये कंपनी अभी फाइनली एम्बेसी आरईआईटी के साथ मर्ज होने वाली है, तो कहीं ना कहीं मैनेजमेंट you know नया आने वाला है, लेकिन मुझे लगता है कि uh, जो एम्बेसी का जो ग्रुप है वो इस कंपनी को और बेहतर तरीके से चलेगा। प्रॉफिट अपसाइड और रिस्क रिवॉर्ड की बात करें तो मैं इनको यही कहूंगा कि कम से कम डेढ़ साल का नजरिया रखें, ट्वेल्व मंथ्स में little be short, but real estate में जो प्रॉपर्टी पार्सल्स इनके हैं ये जब मोनेटाइज होंगे तो बहुत अच्छी तरह से इनको फायदा होगा। तो मेरे ख्याल से एम्बेसी का शेयर भी इनको मिलेगा क्योंकि मर्जर होने वाला है। तो यहाँ पे थोड़ा मीडियम टर्म व्यू लेके काम करिए, बट इसमें कोई डाउट नहीं कि कंपनी में रिस्क रिवॉर्ड अच्छा है, लॉन्ग टर्म प्रॉस्पेक्ट्स अच्छे हैं, बट शॉर्ट टर्म में हो सकता है स्टॉक एक रेंज में रहे क्योंकि अभी भी पूरी तरह से कोर्ट का जो अप्रूवल है, जो डिसीजन है वो आया नहीं है, मार्केट अवेट कर रही है, तो उसके बाद ही स्टॉक में एक अच्छी री-रेटिंग आपको देखने को मिलेगी।
ओके, अच्छा एक बात बताऊं, अब मुंबई से चारू गर्ग मैम जुड़ रही हैं और चारू मैम और उर्मिला मैम हमारे साथ एक्चुअली वेनसडे को जुड़ी थी। आप लोग रिकलेक्ट करोगे वेनसडे को शो ऑन एयर जा नहीं पाया था क्योंकि उस दिन हमारे वो जो राइजिंग भारत कॉन्क्लेव था उसमें अमित शाह सर की इंटरेक्शन और स्पीच चल रही थी, तो उसको कट इन करा हुआ था हमने, तो इन लोगों से चर्चा नहीं हुई थी। सॉरी उस दिन आपको इंतजार कराने के लिए, पर लकीली चलिए आप लोगों से फिर से मुलाकात हो गई, उस दिन मिस हो गया था। चारू मैम, आपकी पहली क्वेरी कौन सी? Good afternoon ma'am.
Good afternoon Ashish ji and everyone. मेरी वैसे तो काफी सारी क्वेरीज हैं, लेकिन उनमें से जो प्राइम क्वेरी है वो है H U L and Raymonds.
हाँ हाँ
तो दोनों ही शेयर्स पहले मेरे को काफी मुनाफा दिया करते थे, लेकिन जब से अब ये लास्ट टाइम लिया है तब से बिल्कुल अटकी पड़ी हूँ इसमें कि आगे ना बढ़ के पीछे की तरफ ही बढ़े चले जा रहा है, बढ़े चले जा रहा है।
हाँ
तो इसके लिए क्या राय है आप बताइएगा, क्योंकि मेरी खरीद है, I have purchased it at three hundred and eighteen rate पे Sorry three hundred and eighteen quantity of shares two thousand five hundred and nine rate पर लिया था मैंने एच यू एल का।
हाँ।
तो अभी इसका क्या करूँ? ये सितंबर तेईस में लिया था मैंने।
और दूसरा आपने कहा रेमंड्स, ये दोनों ये दोनों लॉन्ग टर्म के हिसाब से लिए थे,
रेमंड्स रेमंड्स मैंने टू हंड्रेड एक्चुअली लेती तो थी लॉन्ग टर्म के हिसाब से, पर बीच बीच में जैसे प्रॉफिट हुआ तो नि, निकाल लिया, फिर दोबारा खरीद लिया डाउन हुआ तो।
मुनाफा आया निकाल लिया।
तो I was in a way not long term but short term पे ही मैं ट्रेड कर रही थी। तो स्टॉप लॉस कोई नहीं लगाया था क्योंकि ये काफी प्रॉफिट देने वाले थे दोनों शेयर्स।
ठीक है, आ,
तो I didn't expect कि ये इतना ज्यादा लॉस देगा और काफी लॉस है। जैसे रेमंड्स में तो मैंने two hundred thirty nine shares लिए थे at the rate of nineteen hundred seventy-seven.
okay. Hmm
It was also purchased at the same time, September twenty-three.
Avinash ji, अब ये ट्रेडिंग वाला मामला था, हर बार कमा के देते थे, पेडिग्री दोनों अच्छी थी, इस बार टाइम हो गया, दोनों दो सौ दो सौ रुपए खरीद से नीचे चल रहे हैं, ये रखने लायक हैं क्या?
नहीं बिल्कुल, देखिए दोनों कंपनी लीवर और raymond, मुझे लगता है कि इनकी सिलेक्शन अच्छी है, प्राइस थोड़ा सा ऊपरी लेवल पे है। आ, मैं कहूंगा कि यहाँ पे एक पोजिशनल व्यू और थोड़ा सा मीडियम टर्म व्यू लेके काम करिए। करीबन बारह महीने का अगर ये टाइम फ्रेम रखती है तो not only इनका कॉस्ट प्राइस आएगा, अच्छा रिस्क रिवॉर्ड भी मिलेगा। रियल एस्टेट में raymond बहुत तेजी से कर रहा है काम और इसका बेनिफिट आपको अगले साल देखने को मिलेगा। रही बात लीवर की, तो लीवर में हमको लग रहा है कि इस साल नंबर्स अच्छे आएंगे, रूरल डिमांड भी पिकअप हो रहा है, तो I think अगर चाहे तो लीवर में थोड़ा सा ये एवरेज कर सकती है क्योंकि इनकी प्राइस काफी ऊपरी लेवल की है, लेकिन raymond होल्ड करे, दोनों स्टॉक्स में साल भर का नजरिया ले, मेरे ख्याल से यहाँ पे होल्ड करने की गुंजाइश है।
दोनों बढ़िया हैं, थोड़ा सा टाइम फ्रेम बढ़ाना पड़ जाएगा, लेकिन दोनों शायद कमा के दें। एच यू एल को तो चाहें तो इन लेवल्स पे थोड़ा सा और खरीद भी सकते हैं, एवरेज कर सकते हैं, ये इस तरह का काउंटर है। अच्छा ना, गाबा जी हैं क्या? डॉक्टर साहब, गाबा सर, आजकल छाए हुए हो आप,
हाँ जी, तो क्या हुआ, मैंने क्या किया अभी?
आप बिना कुछ करे छाए रहते हो। उर्मिला मैम, लोग गाबा सर आ गए भाई। गाबा सर, उर्मिला मैम आपकी बहुत बड़ी फैन है, अपना काम है फैन को मिलवा देने का।
हाँ जी, हाँ जी,
ओ, सर आज आज मुझे क्या देखा तो पता नहीं, मुझे पता नहीं था सर आज आ जाएंगे और मेरी बात हो गई।
thank you very much.
मैं I am very lucky sir, very lucky today sir.
नहीं नहीं, thank you, thank you very much, बहुत बहुत शुक्रिया,
Sir आपको मेरा बहुत बहुत प्रणाम यहाँ से, आपके पैर छू रही हूँ, मैं आपकी बहुत बड़ी फैन हूँ सर।
ये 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 पैर छूने, ये तो आशीर्वाद टाइम बन गया गाबा सर।
thank you, बहुत बहुत शुक्रिया।
एंड प्रकाश गाबा सर मेरे फादर इन लॉ जैसे ही दिखते हैं एक्चुअली मैं। <laughs>
बिल्कुल, thank you, शुक्रिया, thank you, all the
गजब गाबा, अरे छाए हुए अब चलो, अब इस नोट पर अब नीरज बाजपेयी आधे घंटे से पढ़ाई कर रहे हैं, उनको नहीं लिया तो सब गड़बड़ा जाएगा मामला। इस नोट पर अंजलि मैम सॉरी, ये डायरेक्टर साहब किसी काम के नहीं है, आपको पैचअप नहीं कर पाए हैं। अगर आप अभी भी सुन रहे हो तो तो आप अगली बार प्रॉमिस साक्षात नजर आओगे। उर्मिला मैम आप कुछ कह रहे हो?
एक से मेरी क्वेरी प्लीज उसको रिमूव करके दीजिए, बहुत बहुत मेरा हेडेक है एक्चुअली, वो ireda के ऊपर है सर।
भाई नीरज बाजपेयी को हटाइए। ireda की क्वेरी क्या है?
सर मैंने उसको वन सेवेंटी वन पे लिया था, सेवन हंड्रेड एंड एटीन शेयर है मेरे पास में सर, और थोड़ा लॉस हो रहा है सर उसमें, क्या करना चाहिए मुझे? आज शायद वो फाइव परसेंट वापस सर्किट पे है, अपर सर्किट पे सर।
हाँ, एक दो दिन से माहौल बंद बदल गया थोड़ा सा। अविनाश जी क्या करा जाए ireda में? बत्तीस रुपए का, लेकिन आज भी लॉस हो रहा है।
I think इनको सिर्फ टाइम यहाँ पे ज्यादा बिताना है। देखिए कंपनी अच्छी है, नंबर्स भी अच्छे आएंगे, पब्लिक इशू के बाद बहुत अच्छा परफॉर्मेंस आया था, तो मोमेंटम बहुत अच्छा था। अभी मोमेंटम डाउन साइड पे है, बट इसका मतलब ये नहीं कंपनी खराब है। अगर आप सिक्स टू एट मंथ्स का भी टाइम फ्रेम दे सकती है तो मुझे लगता है कि आपको यहाँ पे होल्ड करना चाहिए। थोड़ा सा एवरेज भी करिए, बट इसमें जरूर पैसा बनेगा। Don't book a loss as of now.
चलिए भाई, इस नोट पर Anjali ma'am, Urmila ma'am, Charu ma'am, thank you so much इस प्लेटफॉर्म पे जुड़ने के लिए और वेडनेसडे के ओ डिले के लिए। मेरे ख्याल से आप सब लोगों से कम्युनिकेट भी नहीं करा ढंग से टीम ने, इसके लिए सॉरी। अविनाश जी ब्यूटीफुली सारी क्वेरी सॉल्व करने के लिए thank you so much आपका भी। आप अच्छा बताओगे क्या? अविनाश जी फंस जाएंगे फालतू में, मुझे पता है उन्होंने कुछ नहीं देखा होगा जो नीरज बाजपेयी ने बताया था, क्योंकि ये शौक रखते नहीं है सब चीज़ों का।